सबसे पहले आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मेरा नाम है सुमन और मैं हूं पेशे से हिंदी और योगा टीचर। प्यारे बच्चों, मैंने अपने इस यूट्यूब चैनल पे uttarakhand B.Ed 2022 को लेके एक वीडियो बनाया था, जिसमें मैंने उत्तराखंड की दो मुख्य यूनिवर्सिटी हेमंती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी और Kumaon University से कैसे B.Ed कर सकते हैं उससे संबंधित जानकारी दी थी। तो उस वीडियो को लेके बच्चों को काफ़ी कन्फ्यूजन थी, तो मैंने सोचा कि क्यों ना दोनों यूनिवर्सिटी का दो सेपरेट सेपरेट वीडियो बनाया जाए, जिसमें कि मैं आपको जानकारी दूंगी B.Ed से संबंधित कि कैसे आप यहां से B.Ed कर सकते हैं। तो आज का वीडियो होने वाला है कि जो बच्चे इस साल 2022 में Kumaon University से B.Ed का फॉर्म भर रहे उनके लिए। तो आज के वीडियो के जो मुख्य पॉइंट होंगे उसमें होगा कि क्या आपकी योग्यता चाहिए, कितनी Percentage चाहिए, और जो बीटेक बीसीए वाले बच्चे हैं अगर वो भी इस फॉर्म को भरना चाहें तो क्या वो भर सकते हैं। इसके साथ साथ एग्ज़ाम का पैटर्न कैसे होगा, सिलेबस कैसा होगा, वो सारी जानकारी आज मैं इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं अपना आज का वीडियो। परंतु उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, और अगर कंटेंट अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा, क्योंकि मैं B.Ed, सीटेट और Teaching और लर्निंग से संबंधित बहुत सारे वीडियो बनाती रहती हूँ। इसके साथ साथ बच्चों मैं ये कहती हूँ कि ऑलरेडी मैंने हेमंती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी का जो वीडियो है वो बना चुकी हूँ और मेरे चैनल पे ऑलरेडी है। आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देख सकते हैं और आई बटन पे भी मैं मेंशन कर दूंगी, वहाँ पे जाके आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो Kumaon University से अगर आप B.Ed करने वाले हैं 2022 में। तो आइए बच्चों सबसे पहले नज़र डालते हैं Eligibility पे, यानी कि आपकी योग्यता क्या होनी चाहिए अगर आपने B.Ed का फॉर्म इस साल भरना है। तो योग्यता की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहली चीज़ है कि आपके पास होना चाहिए ग्रेजुएशन, यानी कि आप स्नातक होने चाहिए। आप किसी भी स्ट्रीम में स्नातक हो सकते हैं, चाहे आर्ट्स है, चाहे साइंस है, चाहे कॉमर्स है, या इसके अतिरिक्त अगर आपने ऑनर्स में कोई सब्जेक्ट किया है जैसे कि history honours, political honours, English honours, तब भी आप इस B.Ed के फॉर्म को भर सकते हैं। अब बात करते हैं उन बच्चों की जो बीटेक, बीई या बीसीए की डिग्री को लेके बैठे हैं, परंतु उसके बावजूद भी टीचिंग लाइन में अपना करियर बनाना चाहते हैं और B.Ed करना चाहते हैं, तो क्या वो इस फॉर्म को भर सकते हैं? तो इसका उत्तर है जी हाँ, बिल्कुल आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। तो चाहे आपने ग्रेजुएशन आर्ट्स में किया है, साइंस में, कॉमर्स में, बीटेक किया है, बीसीए किया है, बीई किया है या हिस्ट्री ऑनर्स इत्यादि किया है, आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अब बात करते हैं दूसरे Percentage की कि Percentage कितनी होनी चाहिए। तो जिन बच्चों का ग्रेजुएशन आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स या ऑनर्स में है तो उनके लिए चाहिए केवल 50% अंक। ये बात कर रही हूँ मैं जनरल कैटेगरी के बच्चों की। बाकी जो बच्चे हैं S T, S C, O B C, उनके लिए हर साल पाँच प्रतिशत की छूट होती है। तो मान लीजिएगा अगर जनरल कैटेगरी का बच्चा है तो पचास चाहिए और एससी का बच्चा है तो उसके लिए पैंतालीस परसेंट भी चलेगा, ठीक है। परंतु यहाँ पे थोड़ा सा Percentage का अंतर है उन बच्चों के लिए जिन्होंने बीटेक, बीसीए या बीई किया है। बीटेक, बीसीए, बीई के बच्चों को चाहिए कम से कम पचपन प्रतिशत अंक, पचपन Percentage आपके होने चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों एज की। एज की अगर मैं बात करूं तो कहीं-कहीं पे ये लिखा है कि उन्नीस वर्ष भी एज होनी चाहिए, परंतु जहां तक मुझे अनुमानित है बीएड कोर्स करने के लिए आपकी कम से कम उम्र आयु सीमा होनी चाहिए इक्कीस वर्ष, इक्कीस इयर्स ओल्ड। अधिकतम आयु सीमा की अगर मैं बात करूं, यानी कि अगर अपर एज लिमिट की बात करूं तो आप किसी भी एज तक बीएड के फॉर्म को भर सकते हैं, परंतु जो सबसे कम आयु सीमा बताई गई है वो है इक्कीस वर्ष, ठीक है। अब बात करते हैं ड्यूरेशन की कि कितने साल का ये कोर्स है। तो ड्यूरेशन की मैं बात करूं, दो हज़ार पंद्रह तक बीएड जो होता था वो होता था एक साल का, और दो हज़ार पंद्रह के बाद बीएड होने लगा दो साल का। परंतु जैसा कि आप लोगों को पता है कि हमारी जो नई शिक्षा नीति आई है एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी, उसमें ये भी कहा गया है कि बीएड हो सकता है कि चार साल का भी हो, परंतु अभी इसमें कोई प्रॉपर इंफॉर्मेशन नहीं है। आप केवल ये मान के चलिए कि बीएड अभी भी दो साल का ही होने वाला, ठीक है। तो इसकी जो अवधि होगी वो दो साल की होगी। अब बात करते हैं बच्चों फीस की। तो फीस की अगर मैं बात करूं, जैसा कि आप लोगों को पता है कि अगर आपका नाम मेरिट में आएगा तो आपको मिलेगा गवर्नमेंट कॉलेज। तो गवर्नमेंट कॉलेज की जो फीस होगी वो होगी कम से कम दस, पंद्रह और बीस हज़ार के आसपास। परंतु अगर आप केवल क्वालिफाइंग कैंडिडेट्स में आते हैं, यानी कि जिन्होंने केवल बीएड एग्ज़ाम को, एंट्रेंस एग्ज़ाम को पास किया है, तो उस केस में आप किसी भी प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। और प्राइवेट कॉलेज की जो एडमिशन की जो फीस होती है वहाँ पे इस कोर्स को करने की, वो करीब एक डेढ़ लाख के आसपास होती है, ठीक है। तो ये है बच्चों फीस के बारे में जानकारी। तो बच्चों ये तो हो गई सामान्य जानकारी। अब बात करते हैं कि जो इसके फॉर्म इत्यादि है वो कैसे और कहाँ भरे जाते हैं। तो फॉर्म की अगर मैं बात करूँ तो आपने इसके फॉर्म की जानकारी जो आपको मिलेगी वो है केवल इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, ठीक है, Kumaon University की। तो आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। ये है website W W W K U Nainital dot A C dot in. तो इस वेबसाइट को आपने रेगुलरली चेक करना है और इसी में आपको फॉर्म की जानकारी मिलेगी। नेक्स्ट बात करते हैं बच्चों एग्जाम पैटर्न की। तो एग्जाम पैटर्न की अगर मैं बात करूं तो इसका जो एग्जाम होता है वो होता है ऑफलाइन, ठीक है। ऑफलाइन आपका एग्जाम होता है और क्वेश्चन का जो पैटर्न होता है वो आता है एमसीक्यू टाइप, यानी कि multiple choice question. Multiple choice question का मतलब क्या होता है कि एक क्वेश्चन दिया रहता है और उसके चार विकल्प आपके पास रहते हैं, ठीक है। तो जब बच्चों आप एग्जाम हॉल में बैठेंगे तो आपके पास एक आएगा क्वेश्चन पेपर और उसी क्वेश्चन पेपर के अंदर मिलती है आपको ओ एम आर शीट, ठीक है। तो आपने क्या करना है, क्वेश्चन पेपर में जो भी क्वेश्चन होगा उसके जितने भी चार विकल्प होंगे वही चार विकल्प के आंसर आपको मिलेंगे ओ एम आर शीट में।
तो आपने क्या करना है कि जो सही उत्तर होगा उसको काले काले गोले भरने होते हैं, चार गोले दिए रहेंगे आपको और जो सही आंसर होगा आपने उसको भरना होता है, ठीक है, ब्लू पेन से या ब्लैक पेन से। तो जैसे मान लीजिए उदाहरण के लिए आपके पास सोशल स्टडी का क्वेश्चन आ गया कि बताओ बंगाल का विभाजन कब हुआ था, तो मान लीजिए ऑप्शन आया ए 1905, बी आया 1908, सी आया 1906 और डी आया 1910। तो सही आंसर क्या है 1905, ठीक है। तो जो ओ एम आर सीट होगी उसमें आपने क्या करना है, ए ऑप्शन पे उसको काला गोले को भर देना है, बाकी जो गोले उन्हें छोड़ देना है। तो ऐसे ही आपने सारे क्वेश्चंस के साथ करना है, ठीक है। और जो क्वेश्चन पेपर होगा वो तो आप घर लेके आ जाएंगे और जो ओ एम आर सीट होगी वो आंसर सीट होगी वो आपने वहीं पे जमा करनी है, ठीक है। और पेपर जो होगा वो होगा आपके तीन घंटे का और पेपर जो टोटल आएगा वो आएगा 200 नंबर का और पेपर में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। तो 200 क्वेश्चन आएंगे, 200 नंबर के आएंगे और तीन घंटे का पेपर होगा। ये एग्जाम पैटर्न है। अब बात करते हैं बच्चों मुख्य कि सिलेबस क्या होगा, कि आपने पढ़ना क्या है, कहाँ से पेपर बन के आता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्योंकि कई बार बच्चे क्या होता है कि बहुत सारा टाइम ऐसे सब्जेक्ट को पढ़ने में लगा देते हैं और उस वजह से उनकी अच्छे मार्क्स नहीं आ पाते। तो सिलेबस भी जान लीजिए बच्चों, ताकि इससे आपको अच्छे से हेल्प मिल पाए। सिलेबस की अगर मैं बात करूं तो इसमें पूरा आएगा आपका 200 नंबर का पेपर, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो इसमें होंगे दो पेपर मुख्य रूप से, पेपर वन और पेपर टू, ठीक है। पेपर वन जो होगा वो सारे बच्चों के लिए एक जैसा आएगा और जो पेपर टू होगा वो आपका सब्जेक्ट बेस्ड पेपर होगा, यानी कि जिस भी सब्जेक्ट के आप टीचर बनेंगे भविष्य में उससे रिलेटेड आपके पास आएगा। तो वो सब्जेक्ट बेस्ड कैसे आएगा, यानी कि अगर मान लीजिए आपका ग्रेजुएशन आर्ट्स में है तो आपके पास केवल आर्ट्स का पेपर आएगा। अगर आपका ग्रेजुएशन साइंस स्ट्रीम में है, पीसीएम, जूलॉजी, बॉटनी, तो आपके पास केवल साइंस का पेपर आएगा। और अगर आपका कॉमर्स में है तो आपके पास आएगा कॉमर्स का, ठीक है। तो ये बात कर रही हूँ मैं पेपर टू की। देख लेते हैं कि पेपर वन में क्या-क्या चीज आएंगी। तो पेपर वन की जो टोटल मार्किंग होगी वो होगी डेढ़ सौ नंबर की। सबसे पहला आएगा उसमें लैंग्वेज। लैंग्वेज यानी कि भाषा। तो भाषा की अगर मैं बात करूं, इसमें दो मुख्य भाषा होंगी, इंग्लिश या हिंदी, और इसमें आपको चॉइस मिलती है कि आप किस भाषा में अपने विकल्प चूज करना चाहते हैं। तो इंग्लिश की अगर मैं बात करूं तो इसमें आपका बेसिकली आता है आपका अनसीन पैसेज आ जाएगा, इडियम्स फ्रेजेस आ जाएंगे, आपके वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आ जाएंगे, एंटोनिम्स, सिनोनिम्स और जितने भी आपके अलंकार इत्यादि होते हैं ना वो सब आते हैं, फिगर ऑफ स्पीच जिसे इंग्लिश में कहते हैं, वो सारी चीज़ें इसमें आ जाएंगी, ठीक है। और हिंदी की अगर मैं बात करूँ तो हिंदी का जो पेपर बन के आएगा, जैसे कि उपसर्ग हो गए, संधि विच्छेद हो गए और अलंकार इत्यादि, गद्यांश पद्यांश, ये सारी चीज़ें आपके लैंग्वेज के पेपर में आएगी, जो कि आएगी पचास नंबर की, ठीक है। पचास क्वेश्चन होंगे पचास नंबर के।
दूसरा पेपर होगा वो होगा आपका जीके का। जीके या कि, यानी कि जनरल नॉलेज। तो जनरल नॉलेज की अगर मैं बात करूं, इसमें मुख्य रूप से आपको history, political science, geography, economics इत्यादि तो पढ़ना ही है। इसके साथ साथ जो भी पिछले एक सालों में देश विदेश में हुआ है वो सारी जानकारी आपको होनी चाहिए, ठीक है। तो ये भी आएगा आपका 50 नंबर का, 50 क्वेश्चंस इसमें आएंगे। नेक्स्ट आता है इसमें थर्ड पार्ट जो है टीचिंग एप्टीट्यूड। टीचिंग एप्टीट्यूड का मतलब ये होता है कि जैसा कि आपको पता है कि जो बीएड का जो कोर्स है वो पूर्ण रूप से शिक्षण पद्धति का है। ये आपको एक अच्छा शिक्षक कैसे बनना है वो आपको समझाता है। तो अच्छा शिक्षक बनने का मतलब यही नहीं होता है कि आप अच्छा पढ़ाते हैं, अच्छे शिक्षक बनने का मतलब होता है कि आप बच्चे की साइकोलॉजी को कितने अच्छे से समझते हैं। तो उदाहरण के लिए ये एग्जाम्पल मैं अपने हर वीडियो में देती हूँ। अधिकांश क्वेश्चन आता है इस तरीके से कि मान लीजिए अगर आप एक टीचर हैं और आपका बच्चा होमवर्क करके नहीं आया है तो आप एज ए टीचर क्या करेंगे? तो उसमें चार ऑप्शन दिए जाएंगे कि आप बच्चे को प्रिंसिपल के पास लेके जाएंगे, दूसरा है कि आप अपने बच्चे की कॉपी में नोट लिख के देंगे कि अपने पेरेंट्स को बताना, तीसरा है कि आप बच्चे को डांटेंगे, और चौथा है कि आप बच्चे से बात करेंगे, पूछेंगे और उसकी काउंसलिंग करने की कोशिश करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि उसने होमवर्क क्यों नहीं किया। तो बताओ कौन सा ऑप्शन सही हुआ? चौथा ऑप्शन सही हुआ है ना, कि एज ए टीचर आपने बच्चे की साइकोलॉजी को समझना है कि उसने होमवर्क क्यों नहीं किया, नहीं कि ये प्रिंसिपल के पास लेके चले गए और उसके कॉपी में नोट लिख किया। तो ये जो होता है ये बहुत पुअर मेथड होता है बच्चे को हैंडल करने का। नया मेथड ये है कि बच्चे से बात करें, उसकी काउंसलिंग करें। तो इस प्रकार के बच्चों क्वेश्चंस आते हैं टीचिंग एप्टीट्यूड में। तो ये भी होता है पचास नंबर का, पचास क्वेश्चंस इसमें आएंगे, तो टोटल बन गए आपके डेढ़ सौ नंबर। अब बात करते हैं पेपर टू की। तो पेपर टू जैसा कि मैंने आपको बताया ये सब्जेक्ट बेस्ड होगा, तो जिस भी सब्जेक्ट के टीचर आप भविष्य में बनेंगे वही आप सब्जेक्ट को भरेंगे। पचास नंबर का ये क्वेश्चन आएगा। तो अगर आपने आर्ट्स में ग्रेजुएशन किया तो आप आर्ट्स के सब्जेक्ट भरिए, और अगर कॉमर्स तो कॉमर्स, और साइंस के तो साइंस। अगर मान लीजिए मेरा आर्ट्स में है और मेरी सहेली का साइंस में, तो मेरे पास जो बीएड का पेपर आएगा, जो पार्ट बी आएगा वो केवल आर्ट्स का आएगा। मेरी सहेली के पास पेपर बी जो आएगा वो केवल साइंस का आएगा, ठीक है। तो बच्चों ये है पूरा सिलेबस, और जैसा कि मैंने बताया इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, तो यानी कि हर एक सही प्रश्न पे आंसर देने पे आपको एक नंबर मिलेगा, ठीक है। तो प्यारे बच्चों यही थी आज की जानकारी कुमाऊं बीएड को लेके। अगर आप इस साल भरना चाहते हैं, उम्मीद करती हूँ ये जानकारी कहीं ना कहीं आपके लिए हेल्पफुल रही होगी और इस वीडियो के माध्यम से आपको अच्छी खासी जानकारी मिली होगी कि किस तरीके से आपने इस बीएड के एग्ज़ाम के लिए तैयारी करनी है। अगर मिली है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए जल्दी जल्दी, क्योंकि मैं अपने इस चैनल के माध्यम से बीएड से संबंधित काफ़ी अच्छी अच्छी जानकारियाँ देती रहती हूँ। और आने वाले भविष्य में जो सब्जेक्ट है सोशल स्टडी, क्योंकि मेरा स्पेशलाइजेशन सोशल स्टडी में, तो मैं उससे रिलेटेड वीडियो भी लेके आऊँगी, एजुकेशन वीडियो, ताकि अगर आप सोशल स्टडी के बच्चे हैं तो आपकी तैयारी हो सके। और इस वीडियो को देखने के बाद भी बच्चों अगर आपका कोई भी प्रश्न है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं।
मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। और इसके साथ साथ बच्चों मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा, क्योंकि जब आप मेरे चैनल को लाइक देते हैं या सब्सक्राइब करते हैं ना, तो मेरा वीडियो रैंक करने लगता है। और इस वीडियो के माध्यम से और भी जो बच्चे Kumaon University से B.Ed का फॉर्म भर रहे हैं उनको भी अच्छी खासी हेल्प मिल पाएगी। तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करते रहिए बच्चे। और आज के वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलेंगे मेरे नेक्स्ट वीडियो के साथ, कुछ अच्छे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप घर पे रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए, क्यों? क्योंकि पढ़ेगा इंडिया तभी तो आगे बढ़ेगा इंडिया। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। सत्यमेव जयते। धन्यवाद, धन्यवाद।